का फाइव मंथ अभी दो दिन पहले मंथ में आ, क्या क्या चेंजिंग होता है, बेबी मूवमेंट होता है कि नहीं, क्या क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, क्या क्या खाना पीना चाहिए। तो यही जो है साढ़े चार महीने के बाद से ही थोड़ा थोड़ा सा पता चल रहा था, पर ऐसा लगता है बहुत अच्छा लगता है, थोड़ी सी अजीब सी हरकत होती है। लोगों को पाँच से लेकर साढ़े पाँच महीने तक अच्छे से बेबी मूवमेंट पता चलता है। हम लोग हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप सब? आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो ये है अभी रात का वीडियो और अभी मेरे हस्बैंड आ चुके थे ऑफिस से, तो उन्हें कुछ चॉकलेट मिले थे लड्डू के लिए गिफ्ट में, तो वही लाए हुए थे और हम लोग उसको खोल के चेक कर रहे थे कि उसका टेस्ट कैसा है। और लड्डू भी चॉकलेट पा के बहुत ज़्यादा खुश हुए। फिर यहाँ पे हस्बैंड ने टीवी लगा दिया और हम लोग टीवी देखते देखते यहाँ पे बातें कर रहे थे और लाइट थे मटर। सुबह उनको निमोना खाना था और ठंडक शुरू होते ही निमोना बहुत ही ज़्यादा इनको पसंद है, तो इनको हर दूसरे दिन अगर मिले तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो रात में ही मैंने मटर वगैरह छील के रख दिया था। फिर ये है सुबह का टाइम, सुबह सुबह आ गई हूँ किचन में और लड्डू का इस समय चल रहा पेपर। तो सो के उठते पहला काम मेरा किचन में ही रहता, आती हूँ पहले थोड़ा सा गुनगुना पानी करती हूँ और लड्डू का टिफ़िन सेट करती हूँ। तो रोज़ रोज़ अलग अलग चीज़ें देनी रहती हैं, लेकिन ये है कि इनको आ, नमक वाली चीज़ें ज़्यादा पसंद है तो कुछ भी बना के दे देती हूँ, तो ज़्यादा नाटक नहीं करते। साथ में थोड़े से ड्राई फ्रूट चॉकलेट वगैरह भी रख देती हूँ तो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं। तो मैंने सोचा आज नाश्ते में दलिया बना लेती हूँ, सभी का काम हो जाएगा। और हरा ताज़ा मटर अभी सीज़न का पहला ही आया हुआ था, अभी मटर बहुत ही ज़्यादा महंगा भी है इस समय, तो मैंने सोचा वैसे तो आता है फ्रीजर में हमेशा मटर रहता है, पर ताज़ा मटर की तो बात ही अलग है। तो इसलिए मैंने सोचा दलिया में आज ताज़ा ताज़ा मटर डाल देती हूँ, सबका हो जाएगा, लड्डू का भी हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लड्डू का दलिया, चॉकलेट और ड्राई फ्रूट करके उनका टिफ़िन सेट कर दिया है। फिर इनको फटाफट मैं रेडी कर रही हूँ, नहलाई नहीं हूँ आजकल मैं सुबह सुबह नहीं नहलाती हूँ उनको, और हल्का सा खांसी जब नींद में रहते हैं तो खांसते रहते हैं, इसलिए ब्रश करा के और हाथ मुँह धुल के मैं इन्हें रेडी कर देती हूँ। आने के बाद दोपहर में नहाते हैं, कभी कभी एक एक दिन नहीं नहाते हैं। और ठंडक में बच्चों को सुबह सुबह नहलाने से तबीयत ख़राब होने का डर रहता है। तबीयत ख़राब होता है तो स्कूल इनका मिस हो जाता है, तो स्कूल में भी मैम जो है तुरंत रिपोर्ट मांगने लगती हैं और हर एक छोटी बड़ी बीमारी का रिपोर्ट नहीं मिल पाता है डॉक्टर वाला, तो इसलिए हम लोग सोचते हैं कि कम से कम छुट्टी इनका हो। तो अभी हस्बैंड लेके लड्डू को स्कूल गए छोड़ने के लिए। मैं यहाँ पे थोड़ा सा हल्का सा एक्सरसाइज करी। आज मैंने शायद कुछ ज़्यादा ही टेढ़ा तिरछा सो गई थी, नहीं तो पता नहीं चलता है कब कैसे करवट ले लेती हूँ। तो मुझे थोड़ा सा कंधे में दर्द सा लग रहा था, तो जब हल्का फुल्का दर्द रहे बॉडी में तो प्रेगनेंसी में बैठ के बहुत आराम से इजी तरीके से हल्का फुल्का एक्सरसाइज भी करना अच्छा रहता है हमारे हेल्थ के लिए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा बहुत एक्सरसाइज किया। अभी घर के बहुत सारे काम नहीं हुए हैं, पर लड्डू के जाने के तुरंत बाद मैं ज़्यादा झाड़ू पोछा बर्तन ये सब वाला काम नहीं करती हूँ, बस जो ज़रूरी रहता है वही मैं जल्दी जल्दी सेट करती हूँ। तो यहाँ पर मैं सोची कि जब तक दस से पंद्रह मिनट नहीं हो जाता है पहले किचन का ही काम सेट कर लेती हूँ, उसके बाद फिर नहाना धोना अपना करूँगी। तो यहाँ पे मैं पहले निमोना बनाने का जो भी तैयारी है वो कर लेती हूँ। निमोना के लिए मटर और हरा धनिया, हरा मिर्चा, हरा लहसुन यही सब आज पीसूँगी जिससे उसका कलर हरा हरा हो।
और टेस्टी भी हो और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है जब हरा हरा हर एक चीज़ पड़ा रहता है, उसका कलर भी हरा रहता है, टेस्ट भी थोड़ा अलग रहता है, बहुत मज़ा आता है। तो इसलिए पहले यहाँ पे सब कुछ सेट कर दे रहे हो। हरा धनिया भी खूब भर भर के हस्बैंड लाए हुए थे, साथ में आंवला लाए हैं। प्रेगनेंसी मेरी चल रही है तो मुझे आंवला भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और जो बाज़ार के मार्केट वाले बड़े बड़े आंवले होते उतने खट्टे भी नहीं होते हैं। तो एक दो आंवला मैं खा भी लेती हूँ, चटनी भी उसका बना के रखती हूँ, थोड़ा सा मैंने उसका अचार भी बना के रख लिया है। इस समय कुछ ना कुछ मन ऐसा कर देता है तो मैं तुरंत कर लेती हूँ अपने खाने पीने पे। अगर मेरी तबीयत सही रहती तो मुझे थोड़ी सी भी अस्कत नहीं लगती है, मुझे जो दिमाग में आए मैं तुरंत बना लेती हूँ, बना के रख लूँगी, खा लूँगी। तो अभी मेरा फाइव Month Of Pregnancy शुरू हो गया। अभी तक फोर मंथ का आप लोग के साथ अपनी प्रेगनेंसी जर्नी शेयर कर रहे थे, फिर मेरा फाइव मंथ लग गया है और मैं काफ़ी ज़्यादा इस मंथ से खुश भी हूँ क्योंकि इस मंथ में बहुत सारे बॉडी में चेंजिंग आते हैं, कुछ अच्छे आते हैं, कुछ बुरे आते हैं, तो बहुत सारे ऐसे होते हैं। तो इस टॉपिक में आज आप लोग से बात करूँगी। प्लीज़ आप लोग वीडियो पे बने रहो, प्लीज़ थोड़ा सा फुल वॉच किया करिए, लाइक ज़रूर करें। आप लोग थोड़ा सा लाइक करते हैं मेरे चैनल का इम्प्रेशन जो है वो थोड़ा ख़राब चला जाता है, तो इसीलिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो थोड़ा ज़्यादा वॉच किया करिए और अगर आपके मतलब का नहीं है तो मत की मत देखा करिए, आप लोग स्किप कर सकते हैं मेरे वीडियो को, पर प्लीज़ वीडियो को ख़राब मत किया करिए। जो भी आप बातें शेयर करती हूँ वो सिर्फ प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए करती हूँ। बहुत सारी ऐसी हमारी बहनें हैं जो इसमें प्रेगनेंसी उनकी चल रही है, तो इसलिए थोड़ा बहुत जो मेरा एक्सपीरियंस रहता है उन लोगों के साथ शेयर करती हूँ। पर कुछ लोग हैं जो उनको नहीं उससे मतलब रहता है, लेकिन फिर भी चैनल पे आके थोड़ा बहुत भगा भगा के देख के वो चैनल का मेरे इमेज जो है डाउन करने पे लग लगे रहते हैं, तो इसलिए लाइक भी नहीं करते हैं। तो इसलिए प्लीज़ ऐसे लोग को मैं हाथ जोड़ के कहूँगी कि चैनल से मेरे दूर रहें। जिनका मेरे चैनल पे सपोर्ट बना है उनके लिए मैं thank you so much बोलूँगी। आप लोग मेरा काफ़ी ज़्यादा इस समय सपोर्ट कर रहे हैं। इस हाल में मैं आप लोग के साथ वीडियो शूट करती हूँ, शेयर करती हूँ, हाँ बहुत बड़ी बात है। और आप लोग भी थोड़ा बहुत सपोर्ट दिखाते हैं तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। मेरा प्रेगनेंसी का फाइव मंथ अभी दो दिन पहले से ही शुरू हुआ है और बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि आपका पेट थोड़ा सा ज़्यादा निकला निकला सा लग रहा है, क्या आपको बेबी मूवमेंट पता चलता है कि नहीं। तो मैं उन लोग से आज का ये टॉपिक शेयर करना चाहूँगी कि फाइव मंथ में आ, क्या क्या चेंजिंग होता है, बेबी मूवमेंट होता है कि नहीं, क्या क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, क्या क्या खाना पीना चाहिए। तो यही सब आज का टॉपिक, आप लोग प्लीज़ वीडियो पे बने रहें। मैं आप लोग से ये बताना चाहूँगी कि ये मेरा सेकंड प्रेगनेंसी है, जैसे कि आप लोग को पता ही होगा, और मेरा चार महीना पूरा होने के बाद पाँचवा महीना अभी शुरू हो गया। पर मैं आप लोग से सच बताऊं तो मुझे बेबी मूवमेंट जो है साढ़े चार महीने के बाद से ही थोड़ा थोड़ा सा पता चल रहा था, पर फर्स्ट प्रेगनेंसी में मेरा पाँच महीने तक अच्छे से मुझे पता चला था। तो इसलिए मैं थोड़ा सा कंफ्यूज थी, आप लोग के साथ शेयर नहीं कर पा रही थी, क्योंकि ये भी था ना कि मुझे बहुत ज़्यादा उस समय गैस की भी प्रॉब्लम थी, तो इसलिए मैंने आप लोग के साथ ये नहीं शेयर किया कि बेबी मूवमेंट होता है कि नहीं। पर अभी फाइव मंथ जैसे ही लगा है, मुझे दो तीन दिनों से काफ़ी ज़्यादा मेरे पेट में हलचल सा लगता है, बहुत अच्छा लगता है, थोड़ी सी अजीब सी हरकत होती है, थोड़ी सी ऐसी लगती है जैसे पेट में गुदगुदी सी लग रही है, इधर से उधर थोड़ा सा सरकना लगता है कि पेट में हाँ कुछ हलचल हो रहा है तो बहुत अच्छा लगता है। तो फाइव मंथ में बहुत सारे प्रेग्नेंट वुमन के बॉडी में चेंजिंग आते हैं। तो सबसे बड़ा चेंजिंग यही है कि इस महीने से लेके और पाँच महीना पूरा होते होते फाइव मंथ में हर लेडीज़ को बेबी मूवमेंट जो है वो पता चलने लगता है। पर कुछ लोगों को पाँच से लेकर साढ़े पाँच महीने तक अच्छे से बेबी मूवमेंट पता चलता है, लेकिन जिनकी सेकंड प्रेगनेंसी रहेगी उनको साढ़े चार से लेकर पाँचवा महीना शुरू होते होते पहले दूसरे हफ़्ते में बहुत ही अच्छे से बेबी मूवमेंट का पता चलने लगा। तो मेरा सेकंड प्रेगनेंसी तो मुझे बहुत ही अच्छे से अभी हरकत जो है पेट में पता चलने लगा। इसमें हमारा बेबी जो है पूरी तरह से बना रहता है। अल्ट्रासाउंड, सेकंड अल्ट्रासाउंड में जब हम लोग देखेंगे तो बहुत अच्छे से उसमें बेबी दिखेगा। इसमें दो सौ, ढाई सौ ग्राम के आसपास बेबी बना रहेगा। उसके हर एक बॉडी की जो पार्ट है वो पूरे अच्छे तरह से बने रहते हैं और वो इस समय हलचल करता है, हाथ पैर हिलाता है, अपनी मुट्ठी बांधता है, मुट्ठी खोलता है, बहुत अच्छे से मतलब वो अपना बेबी मूवमेंट जो होता है वो इस मंथ करता है। और इस मंथ और लेडीज़ जो प्रेग्नेंट होती है उनकी भी बॉडी में बहुत सारे चेंजिंग आती है। इस महीने से उनका हर हफ़्ते दो सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम, किसी का पाँच सौ ग्राम वज़न भी जो है अब बढ़ना शुरू हो जाता है, क्योंकि अभी हमारे बेबी का जो है अब बढ़ना अभी शुरू हो गया। पहले तो बेबी थोड़ा छोटे छोटे से होके दो सौ, ढाई सौ ग्राम तक पहुंचा है, लेकिन अब पाँच से लेके आठ महीने तक वो अच्छी तरह से अपना पूरा जितना उसका वज़न है बाहरी दुनिया में जितना वो आके अपना सेफ़ रह सके उतना तीन महीने के अंदर उसे अपना वज़न जो है बढ़ाना रहता है। तो इसीलिए जब बेबी का वज़न बढ़ता है तो हमारा भी वज़न बढ़ता है। और एक अच्छी बात इस महीने में और रहती है कि जैसे ही पाँचवा महीना लगता है तो इसके पहले के जो लक्षण थे हमारी बॉडी में, जितने भी सिम्टम्स थे, मछली, उल्टी आना, गैस, घबराहट, बहुत सारे रहते हैं शुरू शुरू में प्रेगनेंसी के फ़र्स्ट से लेके थ्री मंथ फोर मंथ तक, तो वो सब काफ़ी ज़्यादा कम होने लगे। मेरे साथ भी यही हो रहा है। मुझे सच बताऊं, जब से मेरा चार महीना पूरा होने ही वाला था, पूरा भी नहीं हुआ था, तभी से मुझे आज से पंद्रह दिन लगभग हो गया मुझे एक बार वोमिटिंग नहीं आई है। गैस की भी जो मेरी समस्या थी काफ़ी हद तक कमी कम हो गई है। कभी आ, मेरा एक टाइम भी अगर गैस का टेबलेट मुझे छूट जाता था तो मुझे शाम तक बड़ी दिक्कत हो जाती थी, मछली खाना नहीं पचता था, उल्टी शुरू हो जाती थी। पर अभी मैं गैस का टेबलेट सिर्फ एक टाइम ले रही हूँ, कभी कभी उससे भी अवॉइड कर दे रही हूँ, पर अभी मेरा गैस की जो प्रॉब्लम वो भी काफ़ी हद तक कम हो गई है। और शुरू से ही सर दर्द के भी सिम्टम्स थे इस बार प्रेगनेंसी में, तो मेरा सिर दर्द भी उतना अभी नहीं हो रहा है। तो मुझे फाइव मंथ शुरू होने से पहले ही काफ़ी ज़्यादा अपनी बॉडी में चेंजिंग नज़र आए थे। तो ये आज का मेरा यही टॉपिक था, फोर Month Pregnancy में बॉडी में क्या क्या चेंजिंग आते हैं। मुझे भी मेरे अंदर जो भी चेंजिंग नज़र आए मैंने आप लोग के साथ ही वीडियो शेयर किया। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं आप लोग से अगले।